So hello guys and welcome back to Clarify Knowledge, and this is the fourth episode of your WTF series जिसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं about the Prime Minister chapter. ठीक है, सो बेसिकली यार देखो, it is suggested to you all के इस चैप्टर को तुम एक चैप्टर की तरह ना लो, ये सोचो कि तुम मोदी जी की कुछ पावर्स, कुछ फंक्शंस और उनकी बारे में कुछ बहुत सारी चीज़ें जानने वाले हो। ठीक है, इस तरीके से you can get it in a better way और तुम कुछ ऐसे फैक्ट्स के थ्रू, लाइक फैक्ट्स की तरह इनको जो ना ट्रीट कर रहे होगे और ये चीज़ें जो ना तुम्हारे साथ में लॉन्ग टर्म तक रह रही होंगी। ठीक है, ये मैंने एक तरीका बता दिया कि हम इस पूरे लेक्चर को, इस पूरे लाइक सीरीज़ के इस एपिसोड को ऐसे समझेंगे कि हम मोदी जी के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, सो बेसिकली यार देखो, this is the fourth episode of यानी WTF series and it is suggested to you all that still if you are like watching this episode on our YouTube channel, so भाई ऐसा मत करो। यहाँ पर ये जो हमारी पूरी WTF series चल रही है, it is a scheduled course और ये जो चीज़ है ना एकदम प्रॉपरली रन कर रही है on our app and our website as well. अब सारे इश्यूज जो है एकदम फिक्स्ड हैं। यहाँ पर तुमको हम साथों साथ जो है ना बहुत ही तगड़े वाली स्लाइड्स, नोट्स और MCQ क्विज टेस्ट देख यानी दे रहे हैं। नोट्स भी तुम्हारे हैंड रिटन हैं जो कि बहुत ही सही तरीके से प्रिपेयर्ड हैं और वो सारी चीज़ें हैं। ये सारे पर्क्स को तुम या तो हमारी Website पर या हमारे ऐप पर देख सकते हो। एंड उसके साथ साथ if you want कि तुमको एड फ्री एक्सपीरियंस मिले, एकदम प्रीमियम एक्सपीरियंस मिले, तो तुम ऐप पर जाओ। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं यार। देखो सबसे पहले तो मोदी जी के साथ, द Prime Minister. अब तुम्हारे दिमाग में यार जैसे ही हम बोलते हैं Prime Minister तो तुम एक चीज़ बोल सकते हो नॉर्मली, ठीक है, ये एक नॉर्मल सी बात है कि like yes Prime Minister, he is the king of the nation of India, समझ रहे हो, बेसिकली किंग है वो एक तरीके से, we can say that he is the real head, he is the head of the country of the nation. ऐसे एक बात तुम बोल नहीं सकते, बताओ मैं तुमसे पूछ रहा हूं, I am literally asking you, तुम सोच नहीं सकते कि हाँ भाई that Prime Minister is the head of the India, है ना, एक तरीके से we can say that. So basically real head of the country, president is the nominal head of the country. ठीक है, जो अभी तुम पहले प्रेसिडेंट के बारे में पढ़े थे, मैंने तब भी बताया था that yes यानी Prime Minister is the real head of the country and president is the nominal head, उनको बोला जाता है सिर्फ नाम के। ठीक है, एक तरीके से तुम ऐसे बोल सकते हो। सो बेसिकली आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कि अपॉइंटमेंट कैसे होता है, ठीक है, एक Prime Minister का। सो देखो यार बात कुछ ऐसी है ना कि पूरी जितनी भी तुम्हारी चीज़ें हैं पार्लियामेंट में, ठीक है, पार्लियामेंट में यार तुम्हारे बेसिकली तीन ही तो चीज़ें हैं। एक है तुम्हारे हाउसेज, फिर एक है तुम्हारे Prime Minister and COM, ठीक है, Prime Minister and COM, COM basically your council of minister, ठीक है। उसके बाद तीसरे हैं तुम्हारे प्रेसिडेंट। एक तरीके से देखो बेसिकली कह सकते हैं कि हाँ एट लास्ट ये तुम्हारे इसी के मेंबर है, लेकिन फिर भी मैंने बोल दिया चलो अलग अलग रखो। हाउसेज जो है यार अलग चीज़ है, लेकिन जो एक सुप्रीम पावर है वो है Prime Minister और COM और है प्रेसिडेंट।
चीज़ें होती प्रेसिडेंट के नाम पर हैं, लेकिन उसमें सारे रिकमेंडेशंस इधर के हो रहे होते हैं एंड दैट इज इट। ये एकदम सिंप्लीफाइड वे है, चीज़ें हाउसेज में होंगी, ठीक है, किसके नाम पर होंगी, प्रेसिडेंट के नाम पर होंगी, किसके रिकमेंडेशंस पे होंगी, प्राइम मिनिस्टर और सीओएम के रिकमेंडेशंस पे हो रही होंगी। So basically president has to invite the leader of the majority party, leader of the majority party in LS to form the government, ठीक है। जैसे ही आपकी एमपीज हो जाते हैं, जिस भी एक पार्टी के पास सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एमपीज होते हैं, जिनके पास बहुमत होती है, ठीक है, पूर्ण बहुमत होती है, उनकी पार्टी का एक जो लीडर होता है बेसिकली, ठीक, जो उनकी पार्टी का लीडर होता है उसको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। तो यार देखो एक बेसिक सी मैं चीज़ बताता हूँ जिसके थ्रू तुमको समझ में आ जाएगा कि बात कैसी है। इंडिया में बहुत सारी सीटें हैं, ठीक है। अभी फॉर एन एग्जांपल हमने मान लिया 500 सीट है, 500 सीट में यार जिस भी तुम एक डिस्ट्रिक्ट में रहते हो शायद से वो एक डिफरेंट सीट हो, ठीक है। एमपीज जाते हैं एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी से, तो 500 कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यहाँ से जो है ना डिफरेंट डिफरेंट एमपीज आए, ठीक है। सो इफ सपोज तुम्हारे बीजेपी के साढ़े तीन सौ एमपीज बने, ठीक है, साढ़े तीन सौ एमपीज बने, उसके बाद तुम्हारे लाइक, अ, दूसरी जो पार्टी है, अ, which is your Aam Aadmi party, ठीक है, तो इनके जो है ना दस एमपीज बने। और ऐसे बहुत सारी ऐसी लाइक पार्टीज है, कांग्रेस है और फिर ऐसी बहुत सारी पार्टीज हैं जिनके बहुत कम कम एमपीज बने, लेकिन एट लास्ट बीजेपी के साढ़े तीन सौ एमपीज बन गए पाँच सौ में से। सो इट्स प्रिटी ऑब्वियस कि इनके पास जो है ना मेजोरिटी है, इनके पास बहुमत है। तो यहाँ पर क्या होगा ना कि यहीं पर इन्हीं साढ़े तीन सौ एमपीज में से देखो सरकार तो बीजेपी की आ गई, उसके बाद यहाँ पर ये जो साढ़े तीन सौ एमपीज है ना, इसमें से कोई एक जो इनकी पार्टी का लीडर होगा उसको क्या बना दिया जाएगा, प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा। समझ गए, इतनी सी बस बात है and nothing else is there, ठीक है। So president has to invite the leader, leader of the majority, leader of majority party in Lok Sabha to form the government. उसके बाद यार देखो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। अब बेसिकली बात कुछ ऐसी होती है, अब जैसे तुमने देखा कि साढ़े तीन सौ एमपीज हैं, ठीक है, अभी उसी एग्जाम्पल के थ्रू अपन सबको समझेंगे। तो अब यार देखो यहाँ साढ़े तीन सौ एमपीज में तुम्हारे बेसिकली देखो सब तो एट लास्ट कुछ ज़रूरी फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट में लाइक कुछ नई पॉलिसीज बननी है, कुछ लॉज बनने हैं, कुछ एक्ट्स बनने हैं, तो हर किसी का ऐसा बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट नहीं होता। सरकार में कुछ ऐसे सिलेक्टेड नंबर ऑफ पीपल रहते हैं, ठीक है, जो कि एक तो प्राइम मिनिस्टर के बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं और साथों साथ एक बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे होते हैं, ठीक है। यहीं पर तुम्हारे इन साढ़े तीन सौ लोगों में कुछ ऐसे होंगे जो बहुत एक मेजर रोल प्ले कर रहे होंगे, और वो है होते हैं तुम्हारे सिंपली, बहुत ही सिंपली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। इसमें भी ग्रेडिंग्स हैं, लाइक कैबिनेट हो गया, उसके बाद तुम्हारे डेप्यूटी मिनिस्टर्स हो गए, बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी समझेंगे, लेकिन still. So basically council of ministers जो हैं तुम्हारे appointed by the president on the recommendation of PM. मैंने बोला था भाई हाउसेज में काम होगा, काम किसके नाम पे होगा, प्रेसिडेंट के नाम पे होगा, और किसके रिकमेंडेशन पे होगा, पीएम के यानी रिकमेंडेशन पे हो रहा होगा। Appointed among MPs and in case the non member of parliament has been appointed he must be elected और nominated within six months from the date of his appointment. So basically यार जरूरी नहीं है कि तुम्हारे इसी साढ़े तीन सौ एमपी में से आप किसी को सीओएम में जोड़ रहे हो, ठीक है, it is not at all mandatory. बात यार कुछ ऐसी होती है कि अगर आपने अपार्ट फ्रॉम दिस 350 मेंबर्स आपने किसी और एक एक्स इंसान को जोड़ दिया, तो अभी फिलहाल में दिस एक्स इंसान is not the member of the parliament, लेकिन स्टिल अभी आपने इसको नॉमिनेट कर दिया for, uh, to be a part of the council of minister, ठीक है। अब आपने नॉमिनेट कर लिया, this power, uh, is like given to the president, it is allotted to the president. अब बात क्या है कि अभी तक तो ये नहीं थे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, लेकिन within the span of 6 months he must, uh, he और she must have to be the member of the parliament. इस स्पैन में इनको ये चीज़ बनना पड़ेगा, ये एक सिंपल सी बात है। उसके बाद यार देखो, अब जैसे तुम बात, जैसे मैंने बताया ना कि COM में तुम्हारी बहुत सारी ग्रेडिंग्स हैं, जिसमें सबसे टॉप लेवल पे आते हैं तुम्हारे कैबिनेट। कैबिनेट तुमने सुन भी रखा होगा, तुमने सुना है ना, लाइक एजुकेशन मिनिस्टर, उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, ऐसे तुमने सारी चीज़ें सुन रखी हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियोज हैं, ठीक है। So they are the most important ministers, have important portfolios such as finance, defence, ऐसी वाली चीज़ें। उसके बाद यार देखो आते हैं तुम्हारे minister of state, this is the second grade, और basically may not have any portfolio. ऐसा हो सकता है कि उनके पास कोई पोर्टफोलियो नहीं है, लेकिन still they are the member of the council of minister. Generally ये चीज़ देखी जाती है कि कैबिनेट में जो होते हैं उनके पास पोर्टफोलियोज होते हैं। उसके बाद generally they do not participate in meetings of cabinet. अब यार देखो जो बहुत ही हाई एंड लेवल की मीटिंग्स हैं जिसमें ज़्यादा लोगों का participation is like not at all mandatory और नेसेसरी भी नहीं है, एसेंशियल भी नहीं है, तो ऐसे समय पे कैबिनेट की मीटिंग्स में मिनिस्टर ऑफ स्टेट वाले लोग नहीं जाते हैं। उसके बाद जो तुम्हारी थर्ड ग्रेड है वो है डेप्यूटी मिनिस्टर्स। सो बेसिकली यार देखो इसमें आते हैं तुम्हारे junior ministers are those which helps cabinet and council of minister, यानी उनके काम में हेल्प करना है। सच आपका स्पेसिफिक कोई काम नहीं है, लेकिन still you just have to help other ministers which are like there in the cabinet, उनको हेल्प करो उनके काम में, और वही आपका काम है। Do not participate in cabinet discussions, ठीक है, ये भी एक बात है कि भाई साहब they generally just do not participate in the cabinet discussions. साथों साथ cabinet formulates the policies and programmes of the government, जितनी भी तुम्हारी पॉलिसीज होती हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, इनको कौन बनाता है, कैबिनेट बनाता है। Cabinet are most trustworthy and senior most members of the party, और इनका टर्म भी 5 ईयर का है, क्योंकि ऑब्वियसली लोकसभा के मेंबर का टेन्योर ही 5 ईयर का होता है, तो इनका भी वही है। उसके बाद यार देखो relationship between the prime minister and the president, जैसे कि मैंने बोला ना यार, काम प्रेसिडेंट करेंगे, किसके नाम पे करेंगे, यानी किसकी रिकमेंडेशन पे करेंगे, बेसिकली आपके प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की रिकमेंडेशन पे। So president acts, acts on the advice of prime minister, it's obvious. Advice and recommendation are must to be followed by president. यार रिकमेंडेशन ऐसी नहीं है कि आपने सजेस्ट कर रहे हो और you are like advising something, आप अपना ओपिनियन शेयर कर रहे हो, that is not at all like that. It is something which has to be followed, यानी लाइक उसको फॉलो करना इज मैंडेटरी, उसमें कोई चॉइस नहीं रहती। उसके बाद prime minister is the link between president and PM.
President and C O M basically, क्योंकि तुम्हारा जो सी ओ एम है that is basically related to your P M, और पी एम जो है ना डायरेक्टली यानी तुम्हारे टच में रहते हैं विद द प्रेसिडेंट। तो यहाँ से तुम एक चीज़ समझ सकते हो कि हाँ, council of minister and president के बीच की लिंक कौन है, हमारे Prime Minister, ठीक है, ग्रेट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, relation between the prime minister and cabinet. यहां पर बात देखो यार कुछ ऐसी होगी कि तुम समझ ही सकते हो अब कैबिनेट और Prime Minister. कैबिनेट में यार देयर आर दोज मिनिस्टर्स जो कि सबसे ज्यादा क्लोज हैं टू दी Prime Minister, तो it's obvious prime minister is the head of the cabinet and allocates the portfolios to them, ठीक है। And when prime minister resigns the cabinet should also have to resign, and इसको हम कहते हैं कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, आगे पढ़ रहे होंगे। उसके बाद Prime Minister एंड पार्लियामेंट क्या होता है, तो भाई देखो भाई जो भी पार्लियामेंट है ना, समझ रहे हो, पार्लियामेंट में एट लास्ट किसकी सरकार है, apart from the president part, apart from the president part किसकी सरकार है बताओ। तो सरकार है तुम्हारी एक, अ, मेजॉरिटी पार्टी की, ठीक है, मेजॉरिटी पार्टी की। बेसिकली अगर मेजॉरिटी पार्टी की यानी एमपीज जिसकी भी सबसे ज़्यादा हैं उनकी अगर सरकार है तो उसका लीडर तो तुम्हारे Prime Minister ही है एट लास्ट, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर तुम्हारा लीडर पार्लियामेंट का कौन हुआ, prime minister, and he is the chief spokesperson, defends the government in the parliament. देखो वो जब कुछ सब कुछ भी बोलते हैं ना तो सब लोग शांत हो जाते हैं, और वो बेसिकली डिफेंड भी करते हैं गवर्नमेंट को इन दी पार्लियामेंट, क्योंकि एट लास्ट उनकी गवर्नमेंट है। Can intervene in the matter and can put it into the end. Like अब कुछ एक मैटर चल रहा था, ठीक है, तो वो कुछ भी हो, लाइक पब्लिक फाइनेंस का मैटर चल रहा था, ठीक है, और ऐसे में जो है ना चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही थी, कुछ ऐसे अपराइजेस भी लाइक समझ रहे हो ना, कुछ ऐसी अपराइजिंग्स हो सकती थी, रिवॉल्ट हो सकती थी, तो उन्होंने, उन्होंने जो ना उस वाले मैटर को एकदम बीच में रोक दिया। So he can basically intervene in the matter and can put it to the end. उसके बाद यार basically prime minister as the leader of house. During national crisis like war, opposition extends full support to him, ठीक है, क्योंकि यार एट लास्ट सारे डिसीजंस जो है तुम्हारे Prime Minister को लेने हैं, तो अपोजिशन भी उनका सपोर्ट करता है, ऐसी चीज़ों पे सपोर्ट करना इज लाइक ज़रूरी भी है। Presides over the meeting of Planning Commission and Atomic Energy Commission. ये जितने भी तुम्हारे कमीशन होते हैं बेसिकली इनकी मीटिंग को यही प्रिसाइड करते हैं। Check on the powers of prime minister is kept by the opposition parties asking question, ठीक है, यानी आप बीच पार्लियामेंट में क्वेश्चन पूछते हो। साथों साथ यार देखो India is a democratic country, यहाँ डिक्टेटरशिप हो नहीं सकती। So basically press and by public opinion, ऐसे चीज़ों के through, uh, basically we can put a check on the powers of the prime minister. उसके बाद देखो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कि मैंने बोला कि अगर भैया जी आपके पीएम जाते हैं तो आपका कैबिनेट क्या सीओएम पूरा जाता है। सो दिस इज समथिंग, देखो यार आर्टिकल 75, uh, का third part states that that like it deals with the collective responsibility and it states, it states that all ministers jointly share the responsibility for policies of the government, ठीक है। जितने भी तुम्हारे मिनिस्टर्स हैं ना, जो बेसिकली पॉलिसीज को बना भी रहे थे, वो सारे रिस्पॉन्सिबल होते हैं to the government. If motion of no confidence is passed against any of the minister then whole ministry have to resign, ठीक है। और यहाँ पर तुम एक चीज़ समझ सकते हो, हम साथ साथ हैं। अगर रेजिग्नेशन एक का होता है तो तुम वही सोचोगे अच्छा हम साथ साथ हैं तो सारे जाएँगे फिर तो, ठीक है, बहुत बढ़िया। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी में अब जब तुम बात करते हो, so basically all individuals are individually responsible to the president and hold office during the pleasure of president, ठीक है। सो बेसिकली यार देखो, अब कुछ ऐसी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है that if you are like found guilty for doing something which is like not at all good, ठीक है, आपने कुछ ऐसे खुद की कैरेक्-, आपके कैरेक्टर की ही कुछ ऐसी गलत चीज़ें थी जिसकी वजह से आपने कुछ गलत चीज़ों को कमिट किया, तो उसमें आपकी मिनिस्ट्री की गलती नहीं है, उसमें आपकी गलती है, ठीक है। तो ऐसे में आप रिजाइन करते हो। Every minister is responsible for any wrong policy formulated by him her and breach of secrecy, ठीक है। ऐसी चीज़ों में जो ना यार, अब आपने कुछ गलत चीज़ बना रखी है तो उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल हो, ठीक है। And that's all for this session. I know this chapter is like bit short, लेकिन स्टिल यार देखो अपन ने जो ना पूरी चीज़ों को क्लियर किया है। अब तुमको जो नोट्स हैं they are there in the like, uh, on our app, तो वहाँ से तुम डाउनलोड कर सकते हो। पूरे चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ लेना। Although this is a very short chapter, notes भी काफ़ी शॉर्ट हो रहे होंगे एंड बहुत प्रिसाइज होंगे, so they will help you a lot. और इस चैप्टर को हमने सिर्फ 15 से 20 मिनट में I guess खत्म कर लिया, ठीक है। सेम चीज़ यूट्यूब पर भी आ रही होगी। और इसके नीचे अब जस्ट तुमको एक जो है ना क्विज टेस्ट देखने को मिलेगा, सो उस पूरे टेस्ट को तुम देना please, it is suggested to you. उस पूरे टेस्ट को अच्छे तरीके से देना and just do follow the WTF series by heart, और you will see that तुम्हारे हर एक चीज़ एकदम सिंपल वे में हो रही होगी। आज सिर्फ 13 मिनट में हमने एक चैप्टर को कंप्लीट किया है और मैंने बहुत आराम से बातें करी थी, कोई फालतू बातें नहीं करी थी। 5-6 मिनट में you can do it if you are watching it on two x. फालतू बात तो हम वैसे नहीं करते ना यार, ठीक है। So that's all and just do follow the schedule of the WTF series. Wednesday को सिविक्स का लेक्चर, थर्सडे को हिस्ट्री का लेक्चर एंड फ्राइडे को जियोग्राफी का लेक्चर आ रहा होगा तुम्हारे लिए तुम्हारे क्लैरिफाई Knowledge के ऑफिशियल ऐप पे, साथों साथ वेबसाइट पे। सो दैट्स ऑल, मिलते हैं तुम्हारे अपकमिंग सेशंस में एंड मिल और रखते हैं इस वीडियो में इतना ही। एंड तब तक के लिए thanks for watching, happy learning and best of luck.